दोस्तों, आपके फोन की बैटरी कितने दिन चलती है? एक दिन, दो दिन या कुछ ही घंटे में आपको फिर से अपने मोबाइल फोन को चार्ज करना पड़ता है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। जरा सोचिए कैसा हो अगर आपके फोन की बैटरी 50 दिनों तक नॉन स्टॉप चले। और सबसे अच्छी बात तो यह है कि आज हम आपको बताएंगे एक ऐसे स्मार्टफोन के बारे में जिसको आप एक बार चार्ज करके अपने चार्जर को लंबे समय तक छुट्टी पर भेज सकते हैं। जी हाँ, हेलो गाइस, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल tech FC पर। दोस्तों, ये जो भारी भरकम सा दिखने वाला फोन है ना, उसका नाम है Energizer Power Max P18K Pop. नाम भी काफी बड़ा ही है इसका। वैसे जितना बड़ा इसका नाम है ना, उतनी ही बड़ी इसकी बैटरी भी है। और इसको देख के आपको ऐसा लगेगा कि किसी पावर बैंक में किसी ने मोबाइल लगा दिया हो। इसमें आपको मिलती है पूरे 18000 mAh की बैटरी। रियली? जी हाँ, 18000 mAh की बैटरी। वैसे तो इसकी थिकनेस को देख के ऐसा लगता है कि 6000 mAh के तीन फोन एक साथ रख दिए गए हों और पॉकेट में रखने में कुछ अजीब जरूर लग सकता है। लेकिन एक बात मैं कहना चाहूंगा, अगर आप फोन के साथ पावर बैंक कैरी कर सकते हैं तो फिर आपको इसको कैरी करने में भी ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके Charging टाइम की बात करें तो जनरली 6000 mAh की बैटरी को चार्ज होने में करीबन डेढ़ से दो घंटे लग जाते हैं। उस हिसाब से 18000 mAh की बैटरी को चार्ज करने में करीबन पांच से छह घंटे तो लग ही जाएंगे। और कंपनी का तो यहां तक कहना है कि स्टैंड बाय पर इसकी बैटरी 50 दिनों तक चलेगी, लेकिन फुल चार्ज करके कंटिन्यू दो दिन तक non stop video playback enjoy कर सकते हैं। पर गेमिंग में ये 16 से 17 घंटे तक चल जाए तो मजा ही आ जाए। इसके अलावा इसमें आपको 6.2 इंचेस की आईपीएस स्क्रीन भी मिलती है जो बहुत ही कम बेजल्स के साथ आती है और 6 जीबी की रैम के साथ 128 जीबी का स्टोरेज। प्रोसेसर की बात करें तो इसमें है हीलियो पी सेवेंटी, तो आराम से गेमिंग तो आप इस पर कर ही सकते हैं। इसमें 16 प्लस 2 मेगापिक्सल के पॉपअप डुअल सेल्फी कैमरा दिए गए हैं और रियर साइड की बात करें तो उसमें 15 प्लस 5 प्लस 2 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा मिलता है। लेकिन इतना सब कुछ देने के बाद भी एक चीज की कमी है, इसमें हेडफोन जैक नहीं दिया गया। शायद सारी जगह बैटरी नहीं ले ली तो हेडफोन के लिए जगह ही नहीं बची। वैसे तो ये एक एवरेज फोन है बैटरी को हटाकर, क्योंकि बैटरी ही तो इसका हाईलाइटेड फीचर है। और हाँ, इसको आप किसी और फोन को चार्ज करने के लिए एज अ पावर बैंक भी यूज कर सकते हैं, तो अलग से पावर बैंक लेने की कोई जरूरत ही नहीं है। मोबाइल ले लिया, ये पावर बैंक का ही काम करेगा। वैसे ये अभी इंडिया में परचेज करने के लिए अवेलेबल नहीं है, लेकिन इसकी एक्सपेक्टेड प्राइस समथिंग 30 से पैंतीस हजार रुपए के बीच में हो सकती है। तो इस फोन का कंक्लूजन यही है कि इसके स्पेसिफिकेशन को देखकर इसकी प्राइसिंग 20 से बाईस हजार रुपए तक होनी चाहिए, क्योंकि ओप्पो वीवो ये स्पेसिफिकेशन इतनी ही प्राइस में आपको मिल रहे हैं। बट बैटरी फीचर के इसमें आपको आठ हजार रुपए एक्स्ट्रा पे करने पड़ रहे हैं। बाकी तो ठीक है।
तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये फोन और क्या आप भी इसको लेना चाहेंगे? कमेंट करके हमें जरूर बताइए। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आपको नई नई वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।